नमस्कार आप देख रहे हैं जी एस टीवी अंदर की बात के साथ मैं हूं मानसी कनाटक विधान सभा चुनाव से पहले गहमा गहमी का माहुल शुरू है कांग्रेस ने सिध्धा रमया का नाम कॉलार सीट से हटा दिया था उनकी जग कोथूर जी मंजुनाथ को मैदान में उतारा है सिध्धा रमया वरुना की अलावा कॉलार से चुनाव लड़ने की इच्छा काफी बार जता चुके है क्या सिध्धा रमया लेने वाले हैं रादनीती से सन्यास पूर्व सीएम और कॉंग्रेस के बड़े निता सिध्धा रमया ने बड़ा एलान किया है मैसूर के वरुना में एक चुनावी रेली में उन्होंने कहा कि इस चुनाव के बाद मैं चुनावी रादनीती छोड़ दूँगा दरसल आगामी कनाटक विदान सबा चुनाव में सिध्धा रमया केवल वरुना निर्वाचित क्षित्र से चुनाव लड़ेंगे कॉंग्रेस से 224 सीटो वाले विदान सबा चुनाव के लिए अपने में द्वारों की तीसरी सूची जारी की इसमें कॉंग्रेस ने सिधर रमया का नाम कोलार सीट से हटा दिया था उनके जगा कोथूर जी मंजुनात को मैदान में उतारा है हालाकि सिधर रमया ने वरुना के अलावा कोलार सीट से चुनाव लड़ेंगे की इच्छा काफी बार जता चुके थे कॉंग्रेस निता सिधरमया को वरुणा निर्वाचन क्षित्र के लिए अपना नामांकन दाखिल करने की उमिद है वहीं बीजेपी से कॉंग्रेस में शामिल हुए जगदिर शेटा ने हूबली धारवार मध्य विधानसबा क्षित्र से अपना नामांकन दाखिल किया है 10 माई को कनाटक विधानसबा चुनाव एक चरण में होने है और नतीजे 13 माई को गोशित किया जाएंगे इससे पहले पिछले मैले में सिधरमया उस वक्त मुसिबत में फसे थे जब उन्होंने एक ऐसे वेक्ति को थपड मार दिया था जो कथीत तोर पर कॉंग्रिस विधायक के लिए चुनाव टिकीट की मांग करने वाले समर्थकों में शामिल था विरो रिपोर्ट जी एस टीवी